नमस्कार, आप देख रहे हैं JJN News. मैं हूं आपके साथ मोहम्मद ओवैस। हमारे देश में आए दिन घरेलू हिंसा के मामले सामने आते ही रहते हैं, जिसमें महिलाएं अक्सर अपने साथ हुए अत्याचार की शिकायतों को लेकर पुलिस और कोर्ट का दरवाजा खटखटाती हैं। लेकिन राजस्थान से एक अनोखा घरेलू हिंसा का मामला सामने आया है। अनोखा इसलिए क्योंकि यहाँ हिंसा का शिकार कोई महिला नहीं बल्कि एक पुरुष हुआ है। जी हां, दरअसल राजस्थान के अलवर जिले में एक स्कूल के प्रिंसिपल अजीत सिंह यादव ने अपनी पत्नी पर शारीरिक और मानसिक उत्पीड़न का आरोप लगाते हुए पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई है। परेशान अजीत सिंह ने पुलिस को बताया कि उसकी बीवी उन पर तवे और डंडे से हमला करती है। पुलिस को सबूत देने के लिए अजीत ने अपने घर में सीसीटीवी कैमरा लगाया था, जिसमें उनकी पत्नी उसे पीटती हुई दिखाई दे रही है। अजीत सिंह की पिटाई की वीडियो सोशल मीडिया पर भी जमकर वायरल हो रही है। इस वीडियो में महिला अजीत सिंह को क्रिकेट के बल्ले से पीटती हुई नजर आ रही है। अजीत सिंह ने यह वीडियो पेश करते हुए कोर्ट से मांग की है कि उसे सुरक्षा प्रदान की जाए। अजीत ने बताया कि शादी के शुरुआती समय में दोनों पति पत्नी के बीच सब कुछ सही था, लेकिन कुछ समय बाद दोनों के बीच झगड़े होने शुरू हो गए। लड़ाई झगड़ों में कई बार अजीत सिंह को चोट भी आई है, लेकिन उसने कभी अपनी पत्नी पर हाथ नहीं उठाया। अजीत का ये कहना है कि वो अपनी पत्नी को मारकर कानून हाथ में नहीं लेना चाहता था और अगर वो ऐसा करते तो ये भारतीय संस्कृति के खिलाफ होता। इसलिए उन्होंने हिंसा न अपनाकर अपनी मदद के लिए कोर्ट का दरवाजा खटखटाया है, क्योंकि वो एक शिक्षक भी हैं। इसलिए अजीत ने अपनी पत्नी पर कभी भी हाथ नहीं उठाया। अब देखना यह है कि कोर्ट के पास सारे सबूत होने के बाद क्या फैसला सामने आता है और क्या घरेलू हिंसा का शिकार हुए अजीत सिंह यादव को इंसाफ मिलता है या नहीं। तो इस खास खबर में अभी के लिए इतना ही। बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए JJN News के साथ और हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब जरूर करें। नमस्कार।